Hello friends, welcome to Studykar. दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज हम IBPS PO 2022 के नोटिफिकेशन को डिस्कस करने वाले हैं। किस प्रकार से इसका नोटिफिकेशन आया है, कितनी वैकेंसीज हैं, प्री एग्जाम कब होगा, मेन एग्जाम कब होगा, इंटरव्यू, ये सभी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। आप हमारे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहां से सबसे पहले आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रहे हैं और जो भी स्टडी मटेरियल है और जो फ्री टेस्ट है वो सभी आप प्राप्त कर सकते हैं कहाँ पर, एप्लीकेशन पर। तो फ्री टेस्ट के लिए और स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारा एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करें। देखिए दोस्तों, IBPS PO का जो नोटिफिकेशन है वो आउट हो चुका है। इसमें हम सभी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसमें वैकेंसीज कितनी हैं। तो पीओ की जो वैकेंसीज हैं वो है 6432। तो ये बहुत ही बड़ा नंबर है और अभी आपके लिए एक और खुशखबरी है कि ये जो नंबर है ये और बढ़ सकता है, क्योंकि कई बैंकों ने अभी अपनी वैकेंसी की वैकेंसी को ओपन नहीं किया है कि उनके बैंक में कितनी वैकेंसी है, इसको ओपन नहीं किया है। तो ये नंबर जो है वो और भी बढ़ने वाला है। दूसरी बात है कि जो ऑनलाइन फॉर्म है ये कब से स्टार्ट होगा, तो ये स्टार्ट होगा 2/8/2022 से और एंड कब होगा, 22/8/2022 तक। ठीक है, इसके बाद प्री एग्जाम की बात करें तो प्री एग्जाम होगा अक्टूबर 2022 में और मेन का जो एग्जाम है वो होगा नवंबर 2022 में। इंटरव्यू कब होने वाला है, तो जनवरी से फरवरी 2023 में इसका इंटरव्यू होगा। प्रोविजनल अलॉटमेंट आपको कब जारी किया जाएगा, ये अप्रैल 2023 में जारी किया जाएगा। यानी अलॉटमेंट लेटर आपके पास कब प्राप्त होने वाला है, तो 2023 में, यानी 2023 में आप नौकरी पाने वाले हैं। अगर हम age लिमिट की बात करें तो age लिमिट इसमें बताया गया है मिनिमम 20 इयर्स और मैक्सिमम 30 ईयर बताया गया है कि आपकी जो उम्र है वो मिनिमम 20 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम 30 साल होनी चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें ग्रेजुएशन कहा गया है कि आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, यानी जिस दिन आप फॉर्म भरेंगे उस दिन आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री जो है वो पूरी तरह से आपके पास होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, रनिंग में है और आप फॉर्म भर दें, भर भी देंगे तो आने वाले समय में आपको दिक्कत हो सकती है। ठीक है, तो ग्रेजुएशन की अगर डिग्री आपके पास कंप्लीट है एनी किसी भी सब्जेक्ट में तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। एक बार हम वैकेंसीज को देख लेते हैं कि किस बैंक में कितनी वैकेंसीज बताई गई हैं।
तो देखिए, बैंक ऑफ बड़ौदा ने एनआर यानी इसने अभी अपनी वैकेंसी ओपन नहीं की है। बैंक ऑफ इंडिया में जो टोटल वैकेंसीज हैं वो है 535 और इसके बाद जो बैंक ऑफ महाराष्ट्र है इसने भी अपनी वैकेंसीज नहीं खोली हैं। केनरा बैंक में जो वैकेंसीज हैं वो हैं 2500 वैकेंसीज हैं केनरा बैंक में। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने अभी वैकेंसीज नहीं बताई हैं। इसी प्रकार इंडियन बैंक ने और इंडियन और ओवरसीज बैंक ने भी अपनी वैकेंसीज नहीं बताई हैं, यानी इंडियन ओवरसीज बैंक ने भी अपनी वैकेंसी ओपन नहीं की है। पंजाब नेशनल बैंक में 500 वैकेंसीज हैं। पंजाब एंड सिंध बैंक में दो सौ तिरपन वैकेंसीज हैं और यूको बैंक में 550 वैकेंसीज हैं। इसके अलावा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में दो हज़ार चौरानबे वैकेंसीज है। इस प्रकार से टोटल जो वैकेंसीज हो जा, हो जाती हैं वो हो जाती हैं 6432। ये वैकेंसीज बढ़ने के चांस इसलिए हैं कि जिन वैकें जिन बैंकों ने अभी अपनी वैकेंसीज ओपन नहीं की हैं तो वो ज़रूर ओपन होंगी। आने वाले समय में और भी वैकेंसीज जो हैं वो इंक्रीज होने वाली हैं। तो अगर आपके पास ये सभी क्वालिफिकेशन है तो आप सकते हैं, आप एग्जाम दे सकते हैं। ये जो नोटिफिकेशन है इसका पीडीएफ आपको हमारे एप्लीकेशन पर मिलेगा, तो आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, वहां पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो आसानी से आप और भी जितनी भी जानकारी है वो सभी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, ये जानकारी आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें जिससे उनको भी ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। जय हिंद, वंदे मातरम।